उफ, ये गर्मी, हाय हाय गर्मी। इस गर्मी में सभी का हाल बेहाल रहता है, पसीने छूट जाते हैं, मगर फिर भी गर्मी का मौसम सबको बेहद पसंद है। हो भी क्यों ना, क्योंकि इन्हीं गर्मियों में तो फलों का राजा आम आता है। जी हाँ, आम को फलों का राजा कहा जाता है और इसके कई सारे स्वाद भी होते हैं। कच्चा है तो चटनी बना लीजिए, अचार बना लीजिए, पना पी लीजिए और पक जाए तो काट कर खाओ या चूस कर खाओ या फिर मिल्क शेक बनाकर पी लो। आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया भर में 1500 से ज्यादा किस्म के आम पाए जाते हैं, जिनमें लगभग हजार किस्म से ज्यादा की पैदावार bharat में ही होती है। देखा जाए तो आम के मामले में bharat दुनिया भर में पहले स्थान पर आता है। हर साल bharat में लगभग दो करोड़ लाख टन की पैदावार होती है। आपको बता दें कि uttarpradesh सबसे अधिक आम का उत्पादन करने वाला राज्य है। तो आइए जानते हैं कि bharat के लोकप्रिय आमों की किस्मों के बारे में और साथ में आपको बताएंगे कि कौन से आम की किस्म किस प्रदेश से आती है। हर किसी को आम में अलग-अलग वैरायटी पसंद होती है। यूपी वालों का दिल दशहरी में अटक जाता है तो मुंबई वालों को अल्फांसो लुभाता है। दिल्ली वाले चौसा की मिठास के गाने गाते नजर आते हैं तो बेंगलुरु वालों को बंगनपल्ली का स्वाद दीवाना बनाता है। चौसा और लंगड़ा का जिक्र कैसे ना हो भाई। सबसे पहले हम बात करते हैं हापुस यानी अल्फांसो की। ये आम देश के सबसे चर्चित आमों में से एक है। ये वैरायटी सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में पाई जाती है और इसका स्वाद बाकी आमों से बिल्कुल अलग होता है। अल्फांसो आम अप्रैल से जून के बीच में आता है और थोक बाजार में इसकी कीमत हर साल सात सौ रुपए प्रति दर्जन के हिसाब से मिलती है। तो वहीं फुटकर बाजार में अल्फांसो की कीमत ढाई हजार से सात हजार रुपए तक पहुंच जाती है। आपने महाराष्ट्र के अल्फांसो के बारे में तो जान लिया, अब आपको लेकर चलते हैं यूपी। यूपी में ये ना पूछिएगा कि यूपी में काबा, भाई साहब यूपी में दशहरी बा। जी, दशहरी आम के दीवाने पूरी दुनिया में मिल जाएंगे। uttarpradesh में दशहरी आम का बोलबाला है। पहले हम आपको बता दें कि नाम दशहरी क्यों पड़ा। तो लखनऊ के पास दशहरी गांव के आम के बगीचे से ये स्वादिष्ट आम निकल कर आता है, इसीलिए इसका नाम दशहरी है और ये सबको खूब भाता है, इसीलिए दशहरी आम कहा जाने लगा है और लोग दशहरी आम बहुत पसंद करते हैं। इसके बाद नंबर आता है लंगड़ा आम का। लंगड़ा आम बनारसी मूल का है। लंगड़ा रेशेदार आम होता है। ये अपनी बेपनाह मिठास के लिए जाना जाता है और लंगड़ा सबसे पहले बाजार में आ जाता है। आम खाने वाले इसीलिए भी इसे पसंद करते हैं क्योंकि इस आम की गुठली काफी छोटी और गुदेदार होती है। यूपी के बाद आपको लिए चलते हैं बिहार। बिहार में चौसा कैसे भूल सकते हैं, हर कोई बचपन से चूस कर आम खाना सीखता है।
लेकिन आम खाने की पाठशाला जैसे चौसा आम ही होता है। इस आम को खाते वक्त लोग अपने आसपास की दुनिया को बिल्कुल भूल जाते हैं और खो जाते हैं आम के स्वाद में। सबसे पहले जानते हैं कि इस आम का नाम चौसा कैसे पड़ा। तो इस आम के नाम की कहानी बिहार के चौसा गांव से जुड़ी हुई है। ऐसा माना जाता है कि चौसा आम का शेर शाह सूरी ने अपने शासनकाल के दौरान 16वीं शताब्दी में लगवाना शुरू किए थे। ये आम खाने में मीठा और चमकीला पीले रंग का होता है। ये आम मार्केट में जुलाई के हफ्ते में आना शुरू हो जाता है। बंगनपल्ली आम के बारे में कुछ ही लोग जानते होंगे। हिमसागर आम के बारे में भी आपने सुना होगा। मालदा आम की खुशबू और मिठास के दीवाने देश विदेश तक फैले हुए हैं। बंगनपल्ली आम का परिचय आंध्र प्रदेश के कुरनूर जिले के बंगनपल्ली शाही परिवार ने कराया था। हाल ही में इस आम को जियोग्राफिकल इंडिकेटर का टैग भी प्राप्त हुआ है। वहीं हिमसागर एक बहुत ही लोकप्रिय आम की किस्म है। यह bharat के पश्चिम बंगाल में और बांग्लादेश के राजशाही में मिलता है। वहीं पटना के दीघा घाट के मालदा आम की खुशबू और मिठास के दीवाने देश विदेश तक फैले हुए हैं। मालदा आम की मिठास और खुशबू की वजह से हर साल America, Europe, Dubai, Sweden, Nigeria, England आदि देशों में रहने वाले लोग इसे वहां भी मंगवा लेते हैं। नूरजहां आम तो सुना ही होगा आपने। madhyapradesh में पाया जाने वाला एक खास किस्म का आम है जिसकी डिमांड विदेशों में होती है। इस आम को सबसे वजनी आम भी कहा जा सकता है। इसे खाने के लिए लोग हजारों की कीमत चुका डालते हैं। इस आम को मुगल शासनकाल की रानी के नाम का दर्जा दिया गया। madhyapradesh का अलीराजपुर जिले का काठीवाड़ा क्षेत्र देश विदेश में अपने खास किस्म के आम नूरजहां की वजह से मशहूर है। यहाँ अफगानी नस्ल के इस खास आम की खूब पैदावार होती है। यह आम अपने गुणों और स्वाद की वजह से इतना प्रसिद्ध है कि फसल आने के पहले ही इसकी बुकिंग हो जाती है। नूरजहां किस्म के एक आम का वजन दो से साढ़े तीन किलो तक होता है और इसका एक नग 500 से 1000 रुपए तक में बिकता है। तोतापरी आम या गिन्नी मूथी, ये आम दक्षिण bharat से आता है। दक्षिण bharat में ये व्यापक रूप से पैदावार होती है और आंशिक रूप से श्रीलंका में इसकी पैदावार होती है। और अब madhyapradesh के बैतूल और नर्मदापुरम में भी सरकार तोतापरी आम के बगीचे लगाकर पैदावार करने की बढ़ावा दे रही है। तोतापरी आम, ये आम तोते के चेहरे जैसा दिखता है, इसीलिए इसे तोतापरी आम कहते हैं। बेंगलोर कलेक्टर कलमई किली मुकू, गिल्ली, मुक्कू, ओटू और सैंड्रशा के नाम से भी इसको जाना जाता है। बेंगलुरु में इसे गिनी मुथी माविना काई के रूप में जाना जाता है। bharat के अधिकांश लोग इसे तोतापरी या बैंगलोर कहते हैं। कहा जा सकता है कि आमों के उत्पादन के बारे में bharat दुनिया का सरताज है। bharat में हर साल लगभग एक दशमलव आठ सात करोड़ लाख टन आम की पैदावार होती है। आम को bharat, पाकिस्तान और फिलीपींस में राष्ट्रीय फल माना गया है और बांग्लादेश में इसके पेड़ को राष्ट्रीय पेड़ का दर्जा मिला है। देखा जाए तो विश्व भर में आम का जितना भी उत्पादन होता है उसमें से तिरसठ प्रतिशत उत्पादन bharat में होता है। इससे ये पता चलता है कि हमारा देश bharat विश्व का सबसे बड़ा किस्म किस्म के आमों का उत्पादन करता है।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.